तो स्वागत है आप सभी का एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल vivek rana stocks में दिल से। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना ना भूलना ताकि कोई अपडेट आपसे मिस ना हो सके। साथ में दोस्तों आप हमें टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टा फॉलो कर सकते हो, सभी लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। एंड एक अपडेट कर दूं, जो इस संडे की प्राइवेट क्लास थी वो मैंने रिकॉर्ड नहीं करी है, तो जब भी मैं वो रिकॉर्ड कर दूंगा आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो जिन्होंने भी शेयर किए हैं वीडियोस और उनको लग रहा है कि मैंने अभी तक उनको लिंक्स नहीं दिए, तो भाई मैंने क्लास रिकॉर्ड ही नहीं करी तो मैं आपको लिंक्स कहाँ से दूँ, ठीक है। तो रिकॉर्ड करते ही मैं आपको लिंक्स दे दूँगा, तो प्लीज़ आप इंतज़ार कर लेना। Thank you so much. अब क्वेश्चन है इस स्टॉक के बारे में, ठीक है। लगातार आप लोग क्वेश्चन पूछते रहते हो Khoobsurat share के बारे में, सर अपना आप विचार शेयर कीजिए। तो देखो पहले मैं आपको अपडेट कर दूं और डिस्क्लेमर भी है, डिस्क्लोज़ भी कर देना चाहता हूं। ये स्टॉक मैंने खुद 19 पैसे में बाई किया था और मैंने खुद बाई नहीं किया, आप में से मेरे ख्याल से हज़ार पंद्रह सौ लोग या सौ लोग ने भी डेफिनेटली इसमें इन्वेस्ट किया होगा। वैसे मैं किसी को सलाह नहीं देता हूँ कि आप बाय करो, आप खुद की स्टडी ऐड किया करो। मुझे स्टॉक में अभी तेरह सौ परसेंट का रिटर्न आ रहा है और ये क्वेश्चन अब पूछा जा रहा है कि स्टॉक में आगे हम क्या कर सकते हैं जब दो रुपये अस्सी पैसे प्राइस ट्रेड कर रहा है। तो क्वेश्चन का आंसर मैं बहुत लॉजिकल तरीके से दूंगा क्योंकि मैंने यहाँ पर आपको कुछ बेचना नहीं है, ठीक है, क्योंकि मेरा यहाँ पर एक रुपये का प्रॉफिट नहीं है। समझो बात को, क्यों? क्योंकि मैंने स्टॉक से अपनी कैपिटल विड्रॉ कब की कर ली है, ठीक है। और अगर स्टॉक के प्राइस को यहाँ से जीरो भी होना है ना तो मेरी सेहत को फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि मेरा यहाँ पर एक रुपये का नुकसान नहीं है, ठीक है। तो इस माइंडसेट के साथ अगर आप काम करोगे penny stocks में ना तो बहुत लंबे समय तक आप टिक पाओगे, लॉन्ग टर्म। अगर नहीं करोगे ना तो ये स्टॉक अभी दो रुपये है ना, कल आपको एक रुपये मिल सकता है, कल आपको साठ पैसे में दोबारा मिल सकता है। तो आप वहाँ से एग्जिट मार दोगे डर के मारे, अगर आपका माइंडसेट लॉन्ग टर्म के लिए नहीं बना है। और क्या पता ये एक रुपये आने के बाद दोबारा स्टॉक सौ रुपये चले जाए, क्या पता। तो फिर आप बोलोगे अरे यार मैंने एक रुपये में क्यों निकाला, सौ में निकाल देता। इसलिए पहले अपना माइंडसेट प्रिपेयर करो कि भैया मुझे करना क्या है penny stocks में, कितना रिटर्न चाहिए। अब ये रिटर्न कम नहीं होता है, ठीक है। अगर आपने सौ रुपये भी डाला है तो तेरह सौ रुपये बन गया, तो ये रिटर्न कम नहीं है, ठीक है। तो आप अपने आप से पूछो कि आपको ये रिटर्न काफ़ी लगता है? मुझे काफ़ी नहीं लगता, मेरा अनुमान है ये स्टॉक मुझे काफ़ी बड़ा पैसा बना के दे सकता है, लेकिन मैं इस रिटर्न को खोने के लिए भी रेडी हूँ। अगर आप रेडी हो तो आप स्टॉक में बने रह सकते हो, होल्ड कर सकते हो, नहीं तो अदरवाइज़ आप दूसरे स्टॉक्स को ढूंढ सकते हो, ठीक है। ये सिर्फ मैंने आपके साथ भी शेयर किया था उस समय, उन्नीस पैसे का स्टॉक दो हज़ार बीस के आसपास, ठीक है।
और मैंने बहुत सारे पेनी स्टॉक शेयर किए जिसमें आपका पैसा मल्टीप्लाई हुआ होगा और मेरे जो स्टॉक के टारगेट थे बुक वैल्यू के आसपास के टारगेट थे। तो जो लोग पूछते हैं मुझे कि सर बुक वैल्यू के टारगेट मैच होते हैं, तो देखो पेनी स्टॉक्स में तो वो मैच होते हैं क्योंकि पेनी स्टॉक्स में वो एक दो साल के अंदर हो जाते हैं। लेकिन जो लार्ज कैप कैटेगरी के स्टॉक्स होते हैं, जैसे टाटा इन्वेस्टमेंट है, टाटा इन्वेस्टमेंट का जो स्टॉक है सोलह सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, चौदह सौ सोलह सौ के आसपास, उसकी बुक वैल्यू अड़तीस सौ है। तो उसको अड़तीस सौ पहुँचने में पाँच साल भी लग सकता है, चार साल भी लग सकता है। अब आप अपने आप से पूछो कि चार से पाँच साल आप मार्केट में देने के लिए तैयार हो, चार से पाँच साल क्या आप मार्केट में रहने वाले हो? बहुत से लोग चार से पाँच साल में मार्केट में नहीं रहेंगे, गारंटी बता रहा हूँ, ठीक है। वो एक दो महीने के लिए आते हैं, जो हवा आती है ना, हवा हवा के साथ आते हैं और हवा के साथ निकल जाते हैं, ठीक है। तो अपना पहले माइंडसेट क्लियर करो कि आपको कितने टाइम के लिए आना है यहाँ पर, क्या करना क्या नहीं करना है, ठीक है। अब आता है क्वेश्चन उन लोगों के लिए जो लोग पूछ रहे हैं कि सर स्टॉक को अभी बाय कर सकते हैं इस प्राइस में। तो देखो मैं आपको अपना व्यू शेयर करता हूँ कि मैं किस तरीके से सोचता हूँ, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप मेरे तरीके को सोचो, आप इसको अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। क्या पता आप मेरे से अच्छा सोचते हो, राइट। तो आपको दिखाता हूँ। एक Khoobsurat का मैंने गूगल में चार्ट खोल दिया है, दो रुपये अस्सी पैसे का भाव है। अब देखो आप कि लास्ट एक मंथ में स्टॉक ने माइनस ट्वेंटी फोर परसेंट रिटर्न दिया है, ठीक है। और मैं आपको हमेशा एक बात कहता हूँ कि स्टॉक्स में ना कुछ पैटर्न्स होते हैं, you must follow the patterns. देखो ये जो पैटर्न्स है ऐसे ऊपर जा रहा है तो उसको बोलते हैं लगातार स्टॉक में एक हाई राइज का पैटर्न बनना। लेकिन अगर आप इसका सिक्स मंथ का चार्ट देखते हो तो आपको एक बिहेवियर देखने को मिलेगा कि हाँ ये स्टॉक का ट्रेंड नेगेटिव शिफ्ट में शिफ्ट हो चुका है। ये जो हाई है ना, ये पूरा एरिया एक अब रेंज बना रहा है, यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है और इस कंसोलिडेट को हम डिस्ट्रीब्यूशन फेज भी बोलते हैं। जब तक ये इसके हाई के ऊपर क्लोज नहीं कर देता तो मैं नहीं बोलूँगा कि स्टॉक में एक फर्दर तेज़ी आने वाली है, मतलब बड़ी तेज़ी आने वाली है। जब तक यहाँ ट्रेड कर रहा है इसका मतलब आपको माल पेला जा रहा है। आप ज़रा इसको इस प्रकार से सोचो कि मैं एक ऑपरेटर हूँ, ठीक है, मैंने स्टॉक को एक रुपये साठ पैसे सत्तर पैसे के भाव में बाई किया है, तो मैं अब क्या करूँगा, मुझे अगर अपना माल बेचना है तो यहाँ तो पूरा लगा, अप, लगातार अपर सर्किट में स्टॉक था, यहाँ भी देखो लोअर सर्किट में स्टॉक था, तो मेरा माल शायद उतना नहीं निकल पाया होगा। जैसे बहुत सारे लोग कहते हैं कि पेनी स्टॉक्स में माल नहीं निकल पाता है, उनको ये नहीं पता कि भाई मार्केट में ना ये देखो ये सिक्स मंथ से इस प्राइस में ट्रेड कर रहा है। देखो यहाँ पर जो ये कैंडल बनती है, ये हरी कैंडलें बनती है और इसका मतलब यहाँ पर एक ऑपरेटर आपको माल चेप रहा है, डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है। अगर आप ऑपरेटर के दिमाग से खेलोगे, उसकी थिंकिंग को मैच करोगे, तो वो व्यक्ति क्या करेगा, यहाँ पर आपको माल देगा, फिर दोबारा वही माल वो एक रुपये के भाव में आपसे ख़रीदेगा, क्योंकि जो लोग यहाँ तीन के भाव में बाय करेंगे वो एक रुपये के भाव में उसको बेचेंगे, तो फिर वो एक रुपये के भाव में उसको बाय करेगा, फिर दोबारा उसको दो से तीन में बेचेगा। यही साइकोलॉजी काम करती है स्टॉक मार्केट में। और ध्यान रखना इसको एक रुपये आने में टाइम लगेगा, ये नहीं कि दो महीने के अंदर ही एक रुपये आ जाए, क्योंकि देखो जनवरी में भाव था पचास पैसे, ठीक है, और आज ऑलमोस्ट क्या चल रहा है, आज आपका चल रहा है मार्च मई, ऑलमोस्ट छः महीने के अंदर ये स्टॉक का प्राइस दो रुपये अस्सी पैसे हुआ है पचास पैसे से। तो सोचो कि तीन रुपये से एक रुपये आने में कितना टाइम लगेगा, एक साल भी लग सकता है, ठीक है, एक साल का डिस्ट्रीब्यूशन फेज़ भी हो सकता है वो, राइट। तो ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। जिस चीज़ को ऊपर चढ़ने में इतना टाइम लग गया तो क्या पता उसको नीचे गिरने में टाइम लगेगा। आपको माल डिस्ट्रीब्यूट करना है, जब माल डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है तो आपको प्यार से बोला जाता है, ले बेटा मैं ले बेच रहा हूँ माल, खरीद ले, मैं ऊपर जाने वाला हूँ। आपको ऐसे कुछ रूमर्स देखने को मिलते हैं, तो आपको उस रूमर्स के बेसिस पर डिसीजन मेक नहीं करना है, आपको टेक्निकल्स को फॉलो करना है एंड आपको सबसे इंपॉर्टेंट इसके फाइनेंशियल चेकआउट करने हैं, ठीक है। फाइनेंशियल का मतलब कि स्टॉक का प्राइस ऊपर तो गया है, क्या ये आगे फ्यूचर में जा सकता है? जैसे कि प्रमोटर्स की जो होल्डिंग पहले थी उतनी की उतनी है, प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज़ करी है और साथ में स्टॉक के नंबर्स थोड़े बहुत इंप्रूव हुए हैं, ये सब चीज़ आपको देखनी होती है। तो मैं लेके चलता हूँ कंपनी के करंट फाइनेंशियल की तरफ। तो आप देख सकते हो मैंने कंपनी के बारे में यहाँ खोल दिया है, ठीक है। चाहो तो आप इसको पॉज करके कंपनी के बारे में डिटेल्स पढ़ सकते हो, कंपनी का मेनली बिजनेस क्या है, ठीक है। मैं इसके बारे में इतना डीप रिसर्च नहीं करूँगा अभी, राइट। और देखो स्टॉक की जो बुक वैल्यू एक रुपये नब्बे पैसे के आसपास है। 2020 में भी ये बुक वैल्यू इतनी थी और आज भी ये बुक वैल्यू इतनी की इतनी है। इसका मतलब कंपनी के नंबर स्टेबल है। नीचे लेके चलता हूँ तो आप देख सकते हो कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री थी और देखो कंपनी लगातार रिपीटेड प्रॉफिट दे रही थी। तो ये काफ़ी बड़ा स्टेटमेंट है, बता रहा हूँ आपको। जब भी किसी स्टॉक में आपको ये दिखे ना, इसका मतलब वो एक बढ़िया स्टॉक है लॉन्ग टर्म के लिए, ठीक है। और दो साल में देखो कहानी पूरी बदल चुकी है, स्टॉक का प्राइस कहाँ से कहाँ जा चुका है। सेल्स देखो शून्य है और कंपनी आपको तब भी अदर इनकम से कुछ ना कुछ प्रॉफिट जनरेट करके दे रही है। और ईयरली प्रॉफिट्स आप देख सकते हो यहाँ पर लगातार कंपनी के नंबर्स आ रहे हो। देखो यहाँ पर देखो इकतीस लाख का अभी तक कंपनी का प्रॉफिट हो चुका है और लास्ट चार पाँच सालों में जो प्रॉफिट का रेंज था चार लाख रुपए उन्नीस लाख का, लेकिन इकतीस लाख हाईएस्ट प्रॉफिट हमें देखने को मिलता है। मतलब कंपनी के नंबर्स इंप्रूव हो रहे हैं, ठीक है। I know आपको लगेगा इकतीस लाख काफ़ी बड़ा नंबर नहीं है, लेकिन भाई जिस कंपनी के प्रॉफिट मात्र एक लाख थे ना, आज इकतीस लाख का प्रॉफिट हो रहा है, मतलब इकतीस एक्स, इकतीस गुना प्रॉफिट जंप हो गया है। इसको आप इस प्रकार से देखो, फाइनेंशियल मार्केट में इसको ऐसा देखा जाता है। पे आप देख सकते हो कंपनी का शून्य है, साथ में रिजर्व कंपनी का लगता है ग्रो हो रहे हैं। कैश फ्लो कंपनी के बाद अभी छः लाख के आसपास का है, जो पहले भी दस लाख के आसपास का था। होल्डिंग पैटर्न आप देख सकते हो, प्रमोटर्स की होल्डिंग देखो यहाँ पर डिक्रीज हो चुकी है। तो मैंने यही आपको पॉइंट बोला ना कि लास्ट वीडियो में जब मैंने बनाया था तो उसमें प्रमोटर्स की होल्डिंग सेम थी जितनी ये थी, लेकिन आज डिक्रीज हो चुकी है, मतलब मालिकों ने माल बेच दिया है। तो आपको क्या करना चाहिए, आपको डेफिनेटली यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए, ना कि नई एंट्री करना चाहिए, ठीक है। जो लोग नई एंट्री कर रहे हैं उसको यहाँ से डेफिनेटली एग्जिट कर लेना चाहिए। नई एंट्री के लिए स्टॉक नहीं है, आपको यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग ही करना चाहिए, ये मेरा गणित कहती है। जब तक स्टॉक अपना हाई नहीं तोड़ता नई एंट्री नहीं बनेगी स्टॉक में, ठीक है, क्योंकि प्रमोटर्स ने अपना माल बेच दिया है, तो आपको भी यहाँ माल बेचना चाहिए, ना कि बाय करना चाहिए। बाकी आपकी इच्छा, ठीक है। वीडियो को समाप्त करते हैं। स्टॉक को बाय नहीं करना है, जितना हो सके अभी आपको स्टॉक को सेल करना है, ठीक है। आपको अगर बाय करना है तो आपके पास कुछ सेटअप होना चाहिए, कुछ प्लान होना चाहिए। आंखें बंद करके कभी भी स्टॉक में पैसा नहीं लगाया जाता। जब उन्नीस पैसे ट्रेड कर रहा था मैंने उस वीडियो में आपको सेटअप बताया था, उसमें मैंने आपको तरीका बताया था। अगर आपने वो तरीका फॉलो किया तो आज आपका पैसा बना होगा, ठीक है। ट्रेडिंग भी सिंपल ऐसी है, उसमें आपको सेटअप रूल्स को फॉलो करना पड़ता है, नहीं फॉलो करोगे तो आपको लॉस होना निश्चित है। बाकी आपकी इच्छा। बाकी मिलते हैं आपको अपने अगले वीडियो में। वीडियो अच्छा तो लाइक करना, शेयर करना, कॉमेंट पक्का करना।